जिस बेक्ति को 243 में मातर 43 सीट हो वो बिहार का मुखमंतरी हो अपने मेरीट पर नहीं है बलकि हम जुम्लेबाजी क्यादा है सर नितीस कुमार जी की पार्टी के तरफ से फिर से बिसेश राज के दरजे की मांग राग अलापी गई है नितीस कुमार जी जब जब राजनीतिक रूप से अपने को कमजोर पाते हैं तो इस तरह के मुदे उठाते रहते हैं वह चाहे विशेष राज का दर्जा हो, कभी सराबंदी हो, कभी महिलाओं का अरेक्षन हो, काम में कम विस्वास है और उनको इस रंग के नारों में ज्यादा विस्वास है, हम समझते हैं कि एक समय जे पूरे राज में उन्होंने हस्ताक्षा रभियान चलाया था विशेष र नाराज की दरजा की महांग की थी, और ट्रक से एक करोर से ज्यादा अस्ताक्षर कराकर गया पंसवापा था, इतने बड़े मुदों को लंबे समय तक उन्होंने सत्ता के लिए भाजपा के नाराजगी ना जहलना पड़े इसके खारण से उन्होंने पीछे कर दिया, अब पिर ऐसा लगता है कि उनको खत्रा मसूस हो रहा है भाजपा से, भाजपा इनको भाव नहीं दे रही है, फिर इन्होंने मुद्दा उठाया है, और इसी तरह से मुद्दे उठा उठा करके, वो सत्ता में बने रहना चाहते हैं, या भी नमना ही कहेंगे, कि जिस बेक्ति को 243 में मातर 43 सीट हो, वो बिहार का मुखमंतरी हो, तो ऐसे लोगों को तो इन चीजों पर भरोसा और बढ़ जाता है, उसमझते हैं कि नहीं कारणों से हम हैं, अपने मेरीट पर नहीं हैं, बलकि हम जुमलेबाजी के अधार पर बने हुए हैं, बीजे पी अब मतलब परेसा बीधान सभा का अध्यक्ष था, आज भाजपा का बेक्ति लोग सभा का स्विकर, बीधान सभा का स्विकर, दोदो उप मुख मंतरी इन्हें देना पड़ा, और जो भी परमुख जो विभाग है, वो अचाहे पत्निर्मान हो, अथवा आप देखेंगे कि हेल्थो हो, तो ऐ यसे महत पूर्ण विभाग नगर विकास हो, वो सभी भाजपा के पास है, तो सत्ता के कारण इनको समझावता करना पड़ा, अंदरुनी रूप से भाजपा की नाराजगी या भाजपा की बेरूफी का इनको एसास होगा, जो हम और आप नहीं जानते हैं, और भाजपा इस के लिए लाइव लीटी बन चुके हैं, उसके पहले अपना स्लोगन दे करके दूसरे दलों में अपनी उपयोगिता बढ़ाना चाहते हैं, बाते और आ रहे हैं कि 2024 का लोग सभाने वाला है सर, उससे पहले या अंदाज़ा लगाया जा रहा था कि नितीज कुमार इधर से उधर होने का मन बनाएंगे, क्योंकि अब उनके पास ज्यादा खोने के लिए ऐसा देखा जा रहा है कि कुछ नहीं है, मुख मंत्री के बाद प्रधान मंत्री है, तो यह मन में उनके मन में लालसा होगी, या फिर ऐसा कुछ की बीजे पी को कब छोड़ना है, ऐसा कुछ उ इनका अपना खेल चुके हैं और एक्स्टेंशन पर चल रहा है, तो एक्स्टेंशन पर चलने वाला आदमी तरह तरह के हतासा में अपनी बातें करता है, और उसी हतासा का ही परिणाम है, आज जब इस सारा बिहार है, फिर करोना के जो आने वाले लहर है, उसे भयाक्रांत ह इरोपियन कंटेज लगातार एचेतावनी दे रहे हैं, उसकी तयारी ना करके और गुम रहे हैं समाज सुधार के, समाज सुधार का ही तो एक कदम इनका था, सराबंदी उसमें बुरी तरह अस्पल रहे, और उनके साथ निस्चे का जो जनाएं थी, उसारी जनाएं बुरी तरह फेल हो रही है, इनका खुद का विभाग जो एकनोमिक ओफेंसेज डिपार्टमेंट हैं, एक अक सीओ के पास कलोरो अर्बों की संपत्ती मिली है, तो ऐसे सारे पदाधिकार इनके भरस्टाचार में लिपत हैं, ए अपना खुद अपने आपको मुगालते में रखते ह हैं, अपसरों से घीरे रहते हैं, जमीनी सचाई का इनको पता नहीं है, जहाँ जाते मिया हैं, वहाँ भी अपसर से घीरे रहते हैं, और आम लोगों से इनका कोई interaction नहीं होता है, जनता दरबार बहुत दिनों के बाद जब इन्हों ने सुरुआत की है, जो मामले उनके पा दोनों एक दूसरे को छोड़ सकते हैं, लचारी होगा तो दोनों एक दूसरे के साथ भी रह सकते हैं, अब भी आप कुछ निश्चित रूप से नहीं कर सकते हैं, जिस तर से भाजपा का भी ग्राफ गिर रहा है, तो भाजपा का ग्राफ गिर रहा है, तो हो सकता ही समझते हो कि आने वाले समय में भाजपा लाइबिलिटी सावित हो सकती है दूसरा है कि खुद भाजपा भी सोच सकती है कि समाज के सभी वर्ग के लोग इन से नाराज है तो भाजपा के लिए भी लाइबिलिटी हो सकते है अभी अंदरूनी कोई बात तो मता नहीं सकता है भाजपा तो अभी सरफ पकड़ वाली बात है मगर क्या नितीज के PJP के साथ रहने से BJP को नुक्सान है या फिर नितीज को नुक्सान है BJP को बहुत नुक्सान है समाज वonce वर के लोग जो इने के समर्थ जो यह काफी अभी देखेंगे कि अभी जो पपूदेव की हत्या हुई है तो जो जिस वर्ग से पपूदेव आते हैं वो वर्ग भाजपा का ट्रेडिशनल और अनकंडिशनल समर्थक है ब्रम्भन समाज वो अभी करीब करीब भाजपा का समर्थक है जिस तरह से जितना मांजी ने बयान दिया आप देखेंगे कि जो अपेक्षाक्रित भुमिहारों से ज्यादा स्थांत जो कौम है तो उसको देखेंगे कि बिलकुल पहली बार सणकों पर आया और जितना मांजी को उन्हीं की भासा में जवाब दिया है तो इस सारा देख रहें कि धेरे-धेरे गुलबंदी हो रही है भाजपा के भोट्रों का नितीज कुमार के खिलाब गुलबंदी हो रही है और ज़्य भाजपा इसको सग्ञान में नहीं लिया तो इसकी भारी कीमत भाजपा को चु कवानी पड़े गही आज अती पीछडे भी नितीज कुमार से बहुत खुश नहीं है दलित खुश नहीं है तो मिलाज उला करके इनके साथ जैसे लालु यादब मुखमंत्री से हटे उसके बाद लगतार सत्ता से बाहर रहे जेल में भी रहे तो क्या नितीज कुमार पर भी ऐसा ही एलिगेंस लगेंगे और फिर ये भी लालु परसाद यादब की तरह ही होंगे या फिर और भी ज्यादा पॉलिटिक्स में मतलब अगर मुखमंत्री नहीं रहे तब इनका इस्थिती खुले लालु जादो सत्ता से बाहर गए भी उनका एक निस्थिक्स्ट भोट बैंक है और जिस वर्ग से वह आते हैं उसका बहुत बड़ा बिहार में जनाधार है और उसके साथ है कॉंग्रेस की कमजोरी के कारण जो अल्पसंख्यक समाज है वो अभी उनके साथ है तो दोनों मिलाके 30-32 परसंट का भोट बैंक है लालु परसाद के साथ है जो नितीस कुमार के साथ नहीं है लालु परसाद साले 900-900 कलोर के चारा घोटाले में वो अभियुक्त हैं और जेलों में बंद भी रहे हैं कई ब बजट था आज 2,00,00 कलोर से ज्यादा का बजट है और देख रहे हैं कि जिस तरह से एक छोटे-छोटे अपसर पकड़े जा रहे हैं 80,00,00 कलोर, दो कलोर, सोना का हीटा, चांदी का हीटा उनके हां पकड़ा रहा है बड़ी मचली पर तो हाथी नहीं डाला जा रहा है तो जदि यह हुजागर होगा तो इनके लिए बड़ा दुरभागे पुर्ण होगा और हम समझते हैं कि इसी दर से वो भाजपा के साथ दामन्था में हुए हैं मतलब कि यह कई लोग कहते हैं कि अमीत साह इनकी कम जोड़ी पकड़े हुए हैं कि लोग कहते हैं कि नरेंदर मोदी भी बदला लेना चाहते हैं ऐसा कुछ बीजेपी आगे आकर एक्सन लेगी ले सकते हैं आप देखेंगे कि अमीत साह और नरेंदर मोदी की जो जोड़ी ह किसी को अभी तक छोड़ा नहीं है नितीज कुमार राजनीतिक मजबूरी उस समय के लिए हो सकते हैं लिए जिस तरह से इन्होंने अपमानित किया है मुखमंतरी को खाना पर बुला करके फिर मना कर देना उसके अलावे पांच कड़ों रुपया जो कोशी के तरासी में दिया उसके लंबे समय तरह करके उसको वापस कर देना और एलाइंस के लिए सर तरखना के इंदरे नुर्मोधी बिहार में चुनाव परचार नहीं करेंगे तो यह तो किसी भी स्वाभी मानी बेक्ति को थोड़ा भी होगा तो यह आहत करने वाला चोट पहुंचाने वाला है और दोनों एक दूसरे के लिए समय के इंजार में है और इसकी friendship at arm's land इनका दोनों का दोस्ती है एक छल प्रपंज पराधारित है यह बात कर रहे थे हम अभी प्रोफेसर रामजतन सिन्हा जी से बिहार की राजनीती को लेकर और कई बाते इन्होंने पूरी साफगोई से हैं और बताएं हैं हम उमीद करते हैं आप बने रहेगा जहकास भारत के साथ बिहार पॉलिटकल अबडेट्स में हम इसी प्रकार से मुद्दे लाते रहेंगे और सुनाते रहेंगे बिहार के राजनीती को लेकर और चैनल को सबस्क्राइब नहीं कियोंगे तो कर लीजेग मेरा नाम हुआ रविकांत धन्यवाद